मेरा नाम श्रया है और आज मैं आपको भगवान के नाम के उपर एक बहुती सुन्दर कहानी सुनाने जा रही हूँ मैं अब बहुत चोटी हूँ इसे लिए मैं भगवान के नाम की महिमा के वारे में वन्न करने में असमर्त हूँ परंतु हर ग्रे सीता ठाकुरानी माताजी के अग्या अनुसार मैं इसे वर्णन करने का प्रयास करूँ हम एक सुन्दर कहानी को सुनते हैं तो एक बार की बात है नारत मुली एक बार की बात है नारत मुली एक बार की बात है नारत मुली भगवान के दरबार में गए और उन्होंने भगवान से पूछा कि हे प्रभू आप मुझे अपने नाम की महिमा बताईए तो भगवान ने कहा कि हे नारत मुली भगवान की महिमा के वर्णन करने में और समर्दूं लेकिन मैं आपको अनुभव करा सकता हूँ तो नारत मुंझी ने कहा ठीकिए अप्रभू आप मुझे अनुभव कराईए तो भगवान ने एक ते कीडे किया और इशारा किया और नारत मुनी से कहा तो नारद मुनी भगवान के पास दे और उन्हें सब बताया कि ए प्यभू मैंने जैसे ही उस कीड़े को अपने हाथ में उठाया और जैसे ही मैंने हरी राम बोला वो इस कीड़े ने अपना उसी समय दे प्याग दिया तो भगवान ने कहा कि अच्छा ऐसा हुआ तो इस बग बएहान ने एक बड़ी सुंदा च्छी की और इया और नारद मुनी और दकैनि आपको तुट्ली के पास जईए और उसके खान में हरी नाम बोल कि आए तो नारद मुनी गए और उन्हुने झैसे उस वसकी अपने थैसे किक ए कानमें हरे अगरे कृष्ण्अ हरे प्रष्ण प्राप के पास गये नारदमुनी और सबताया कि है प्रभू आप जैसे ही आप जासे हम पास तित्ली आपका नाम बोला तो वह जो पास तित्ली भी इसी से में मर गई तो भगवानने का अच्छा ऐसा हुआ तो चलो इस बार तो बच्छरे के पास जा और उसके कान में बोल क् तो नारद मीनी डर के मारे कापने लगे और सोचने लगे कि ये तो बहुत ही जादा गोर अपराद हो जाएगा मुझे गोहत्या का पाप लग जाएगा अगर ये बच्छा भी मर गया तो और दूसरी तरफ वो ये भी सोच रहते कि ये भगवान की आगया है मुझे इनका पाल कि इस गाय के पास जाएगा मुझे कान में बोला तो वो घाए भी उसी समय मर गई तो नारद मुणी बहुत ज़्यादा डर गए और सोचने लग लगे कि ये भगवान का मंत्रो तो सबको मार रहा है तो वो आपस भगवान के पास जाएग और उनसे का कि हे प्रभु आपका है यह दूसरे अ इसमें मारने काहिए तो पहुराँ ने कि आंज चाहिए नारत ÖNi-क आगे आगे देखिए तो पहँसे नारतอนी ने सचा ठीक है तो बगवन ने काई भाधाल ने काई उनके यहां एक पुत्र हुआ है और आप उस contexts चाहिए और उसके लेकिन उन्हें फिर भी बगवान का अनादर नहीं कर सकते थे इसलिए उन्हें जाना पड़ा तो वो गए पास गए जैसे उन्होंने तो काशी के महराज ने इनका स्वागत किया उनकी सेवा की और अखिर में उन्से कहा कि ये नारद मुनि आप मेरे पुत्र को हशीरवात दीजिए तो नारद मुनि बहुत जाधा ज़्यां डर गये लेकिन दीर धीर गये उस Ama कान में उसरे है क्रिश्ना हरे कृष्ना कृष्नप्रिश्चने कृष्ना हरे तो वो बच्चा उठके बैट गया और कहने लगा कि हेना अरद मुनी आपने मेरे हर पूंग जनम में मुझे बचाया है किड़े के शरीद में था आपके द्वारा फिर मैं धिक्त्री के शरीद में पहुंचा और आखिर मुझे मनुष्य जीवन मिला जिससे अग्या भगवान की सेवा कर सकता हूं और मैं भगवान के धाम वैकुंत वापस जा सकता हूं तो नारत मुईनी को सब समझ में आ गया और वो सीधा भगवान के पास गये और उनके चर्डनों में गिर गये और कहा कि हे प्रभू मुझे आपके नाम की महिमा और शक्ति है बहुत ही अच्छे से समझ आ गया आपके नाम में सच्मत बहुत जादा शक्ति है तो इस कहानी में हमने रखा कि जो पहले वो जीवात्मा थी पहले एक कीड़े का शरीफ मिला उसके बढ़ सी एक शरीफ मिला और अखिर मनुशय जीवन मिला जिससे वो भगवान की सेवा कर सकेगा और वैकुंद धाम जा सकेगा तो हरी नाम ने उसके योनी चक्र में बहुत तेजी से विकास किया और वो शरीर के कश्टों से भी बज़ गया तो जो हरी नाम है वो गोलो के प्रेम धन हरी नाम मतलब वो गोलोग धाम से हमारे पास आया है वो गोलोग धाम का हरी नाव एक धन है और चैतन्य महाप्रभु जो की स्वाय मरवान प्रिष्ण थे वो इस बहुती जगत में आये और उन्होंने फुले हाथ उसे सब को बाढ़ता हरी नाव तो जैसे जीव का जन्म होता है उसे म भाईवार, धन, दौलत इन सब में फसा रहता है और लेकिन उसकी वास्तविक चिंता क्या होती है उसकी वास्तविक चिंता जन्मृत्य जराव्यादी का चक्र होता है जिससे निकलने के लिए सिर्फ एक ही सादय है जो की हरी नाम है और भगवान शुर्द भैष्ण वो का स दो मार गया है एक बहुत ही मुश्किल मार गया और एक बहुत ही सरल मार जो पहला मार तो है कि तपस्या करना यम नियम का पारन करना और ध्यान करना तो यह सब बहुत ही कटीन है इसमें बहुत समय लग जाता है कभी-कभी तो जन्मांतर भी लग जाते हैं लेकिन हमारे नाम का प्रेम पुर्वक। जब करना और भगवान के भुक्तों की सेवा करना। तो अगर हम तो देखा जाए इस कहानी में नारद मुनी को बहुत सारे बहुत सारे प्रश्ने थे। उनको कुछ शंकाएं थी कि क्या भगवान के नाम में कितनी शक्ती है। लेकिन हमें भी कभी कभी शंकाय होती है, लेकिन हमें कभी कभी लगता है कि क्या सच में मेरा कर्मी की विकास हो रहा है, क्या सच में मैं गोलोग धाम जा सकूंगा, क्या सच में मैं पाप मुक्त हो रहा हूं। तो अगर हम हरी नाम को पूरा ध्यान पूर्वक और प्रेम पूर्वक से जब करेंगे तो अबश्य ही हमें सब कुछ समझ आएगा कि भग्वान के नाम में कितनी शक्ति है शिला रूप गो स्वामी ने उपदेशा मृत में कहा है उत्साहात निश्यात धर्यात ततत कर्म पर्वत नात संत्याग संत्यागस्त सक्तु रितेश अटवी वक्ति प्रशिद्यति भग्वान के धाम जाने के लिए छे सरल मार है उत्सा उत्सा के साथ भग्वान का जब करना निश्छिंत होके जब करना kमिसी चीज के चिंता नहीं कर भुझ पर छोड़ देना चाहिए और जो शास्त्र में नियम बताए गहे हैं उनका पारण करना जैसे कीर्थन करना भगवान के बारे में श्रवर्ण करना और भगवान को याद करना उन लगों के संग का त्याग करना जो सिर्फ भौतिक कारे कलापू में अपना समय गवाते रहते हैं और उन्हें भगवान में भी कोई रूची नहीं होती है और हमारे आचारेों के द्वारा जो भी मार्ग बताए गए हैं उनके उपर चलना तो इन छे चीजों से हम भगवान के धाम जा सकते हैं जिस मात्रा में हम भगवान पर विश्वाश करें उसी मात्रा मैं भगवान अपने आपको प्रकट करेंगे आशा है आपको यह कहानी बहुत ही अच्छी लगी हो अब हम क्विज गईए क Lock line तो पहला question है तो पहला question है What question was asked to Lord Krishna and by whom? भगवान कृष्ण से क्या पूछा गया और किसके द्वारा पूछा गया? पहला option है What is the greatness of your mantra by Naradmuni? आपके नाम की क्या महिमा है? Naradmuni के द्वारा What are the three modes of nature? या शेवजी के द्वारा प्रकिर्टी के तीम नियम कौन है? शेवजी के द्वारा आत्मा क्या होती है? Naradmuni के द्वारा या किन तत्व से शरीर बनता है? स्वयम भगवान प्रिष्ण के द्वारा मैं उटकर्ष 1st question What is the greatness of your mantra by Naradmuni? Very good Very nice अथकर्ष अशेवजी के द्वारा Next question Shreya To whom Naradmuni went first to speak the holy name of God in the ear? Naradmuni सबसे पहले किस के पास दये हरी नाम इसके कान ने बोने किए मोर के पास, कीडे के पास, एक लड़की के पास, एक तिखली के पास और मुझे जब टनेश नियमा One second, सब hand raise करेंगे और तब ही answer करेंगे Harikishna Okay, तो अभी आपने आंसर करेंगे ना Tanishkan उतकर ठीक, आप समर्त आंसर करेंगा Harikishna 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 Prabhuji अब जोरे हैं मारे वर्म एक मिन्ट, वन मिन्मिन Harikishna, Madhuji, मैं थे लिए थीन मिन्ट के लिए कुछ अपना एक्स्पेर करना था Sorry to interrupt you all Okay, आवा जारहिया Yes, Prabhuji Shreya, अपना screen share बन करो, बेटा Okay Okay, thank you so much Yes, Shreya Hirati Sharprabo अपना video अपरिया Shreya Hirati Sharprabo Hari bol Harikishna तो फिराज महराजी जये है तो आप सभी तो हम आप लोगी कृपश है इस से गल इन्हें कि तो अ को वह दो थी अच्छा परिक्मा हुआ यहां फेरी पछाद भक्तों के साथ परिक्मा करने में क्या होता है कि ज्यादा डिस्टेंस पता ने चलता है और अवंकी कम लिए इस्ते कि हमें प्रोसाहन मिलता है और अम यात्रा को सकुषल संपन्द करते हैं तोटल 21 किलोमेटर की आत् कि बीच में प्रभु जी कथा भी कर रहे थे जो सवेरे उन्होंने कथा किया था कौन सा जगा पर किया था पर प्रभु जी की तलाटी में बहुत सुंदर और वंदलब ये परिक्रमा के महात्मे के बारे में बताया रहा कि गिराजी करनी चाहिए और आगे भी राधा कुन हम लोग ने वहाँ पर आश्मन किया और सारे धाम, खुसुम सरोवर, मांसी गंगा ये सब होते हुए हम लोग लोग असवाद प्रशाद हुआ, सब अपनों ने अपना अपना एक्स्पिरियंस सेयर किया, कही माताय पहली बार आई थी और उनने पहली बार ही पूरी नंगे परितमा मिश्या फुटार के लिए थी रिखल पड़े हैं विर्णावन ने तो इसम्हाद करेंगे वर्साना भी जना था बड़ अब अब भीड पीड भीड फॉर भीड पीड भीड पीड जी तो अप्रीड ज़ता दख भीड थी वाहाँ पीड पीड ब्री राजी में कैसा सही हाँ आए उसके बाद लोग पोचे हैं अपने गेस्टाउसी में रात को गैराव भजे हमुट एक आपने पमूर ग्याराइट निकले से से अमिले से परिक्रमा करा थे कि अगर गाड़ी चलाने में उनको दिक्कत हो रही थी और बहुत दीमे दीमे गाड़ी बढ़ रही थी तो अच्छा आए कि उन्होंने मना किया, फिर हम लोग पीछे से देख देख से कुछ तरह से कुछे, और आतमे फिर सब लोग साड़े चार बजे उठ सती प्रष्याद बिंदा मन से भाख्त लोग नहीं बना लायते थे और बात-बहुत अटकी हिएb Notreम अफेड़ी थी का इया क्या था अर्यवं इस जाल झाल कोछिस अथा कि पिए चावल था ऑगी जॉड़कर Jeanine कि अब भी लाएंगे हुश कुछ लाएंगे आप लोग के लिおい व a अब पुन हो प्र राम व किया और हम आपकी अपलों को शेर करेंगे य अपना गवर्धन के लिए खेरेंगे फजराइब लिए आप लुको लाइब दर्शन नहीं किर रापक मुझेद जब तो जब हम वहां से किर्वाइब सब्सक्रा का राऊंगा विए नहीं कर लगा लगाए नड़ सुनेंगे थैंक यू सो मच प्रशाद लेकर आई यहाइगा थैंक गपना आख थैंकियू थैंक्यू ब्रेकिंग नियूज आगी थी बीच में तो इसले हमें श्रेया को इंटरप्ट करना पड़ा और क्विज को हमें बीचे रोखना पड़ा तो सबको गिरी राजी की जाए तो श्रेया अप शिरू कर लिजे सौरी फॉर इंटरप्शन तो सेकंड पर्षिन है तो हुम नारतमुनी वेंट फर्स्ट तो स्पीक देह नाम नाम बोले के लिए नारतमुनी सबसे पहले किसके कान में बहरी नाम बोले के लिए wt welcome धळुरें तो सबसांगा झासर तो उपक्त लिए कानल में खेवा कर ले बॉर्म सबसे करते के लिए और मॉंप के लिए टानि खेवेर नाम भाट सबसेते हां तरth現在 झानिछ काइसल Okay, Alok? Alok, answer to the question. Second, second, oh very nice. Arna? Warm. Ori, yes. Warm. Warm, I just feel the truth. I just feel the truth. Don't think. No, I'm warm. पक्का पक्का तुना है मैने हाँ यहाँ तर्याग अप्राइट एंसर है अपका येस माता जी हरी अरीव वे आपने हार के है okay next व्रह्यार रहिए जब प्लीस तयार रहिए रहिए राज़ रहेंड who was blessed with a new son? who was blessed with a new son? king of Mathura Mathura Keraja a poor family a poor family a lion a sheep king of Kashi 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 Kera Very nice question Shreya very nice very nice कि यह बत्चे के बत्चे अंप्ट नगरें गया। कि अपर्ट था उन्सिटी एफ वर संप्रों कि लग अज़को ओरृट कि अपर्ट था। ओपर्षे, को, समर्षे, यहाउ खाल किजे? King of Kashi King of Kashi, ayah Kashi, Aalok Kashi में बैठा है जो कशी बोल रहो है Aalok Kashi का रहने वाला है इसलिए Kashi का रहने तावी? नेपका, समर्षे, पर्षे Okay, yes Tanishk काशी, king of kashi, okay very nice, okay, sukmari lelita, अगर श्टोरी चुनी तो एंसे दो कॉनसा एंसर है? 4th, 4th है, तुम लोग सब काशी के पीछे क्यो हो भाई? हम तो मतुरा पीछे हैं, okay, shalini एंसर दो भाई, okay, और कौन बजगिया, गौरी, yes, गौरी, king of kashi, माता जी, तो गरत बात है, मेरे साथ में कोई नहीं, okay, our name, king of kashi, तो काशी, okay, Shreya बताएगी, Aasta, पूछो, ये, सही आंसर, king of kashi है, जबने सही बुला, हरीबूर, no, मेरा ये ये, आसर गलत हो गया, अबने भहत ही ध्यान पूर्वच् चुनी है, स्टोरी, जच में नहीं ध्यान से नहीं सुनी, यहां ज्किरिवान से वए प्रशाद क्षादा मैरा दिया थाँ माधीजी राट पुरट हो गहाए मैरे लेख तो क्या करूए मैरे थाँ, प्रशाद को सुनते ही मुझे साब लिमांग, हमाने ही बढ़ाए कैष्रेया, next question what are the miseries of the material world birth old age disease death all of these जन्म, चराः, व्यादी, कि मृत्यू या इन में से सब? मैं बुलू जी मातर जी 5 इतो है नी option मातर जी नी option ही नी 4 4 4 4, मेरा एंसर 4 गोरी तुमारा एंसर? 5, all of these 5 यह सार्णा? आर्णा? आपका क्या अंजर है? वायव लफी आर्णा मेरे साथ है वोड वेशाली? नायग पाटजी उसने वो फफ्थ दिया वो फिफ्थ दिया? नहीं मेरे साथ है वोड बुल रही है पाटजी वोड वोड़ी वोड़ी साथ है वेशाली वोड़ी साथ है विव वेशाले वुग वेशाली मुशाली साथ है अलोग हम तब छीव पर्स मताँ क्या हुरा मेरे साथ कोई भी नहीं आठा Okay, Sukumari Lelita, answer do. Iska answer do, Shreya ka? Oh, sorry. Fifth, all of these. No, fourth. You are my son, my son. Madhu ji, you are busy in Prishad. I think we should take Prishad. Okay, yes, Shreya. The right answer is all of these. In my case, Jann-Mhrithyuk-Jahraavyadhi, these four are the real ones in this Bhotik area. So, we should take care of it from this. But Shreya, my answer was right. One is right. Don't do it wrong. It's Madhu ji. It was five years ago. Today, it's our day, so how do we do this with us? One is right. Madhu ji, Shreya has been so good. She said, Madhu ji, you are not partially right. No, partially. You know, Madhu ji, you are not partially right. Madhu ji, you are not partially right. But she has a very perfect answer. She said, you are not partially right. It is just true. It is just true. What is the goal of Shreya? How do you feel? How do you feel? How do you feel? Shreya, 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 Shreya. Padra ji, there are other questions. There are other questions. There are other questions? Oh. I thought that. Padra ji, there are 12 questions. What is the goal of human body? What is the goal of human life? Serving the Lord. To serve the Lord. To just enjoy. Just to serve in your life. All of these. None of these. Yes, Udkarsh and Tanishq. Serving the Lord. Yes, Madhu ji. To just enjoy. Madhu ji, you are really happy to enjoy. To just enjoy. That's the right answer. Yes, Madhu ji. Arna? Serving the Lord. Okay. All of these. We can enjoy all of these. We can enjoy all of these. Yes, we can enjoy all of these. Yes, we can enjoy all of these. That's the right answer. Now we have a lot of options. One, two, three. Now we will ask from Samad. Samad? Will your sister do it? No. Do not. Do not answer. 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 Yes, I understand. Tell. Yes, I understand. Yes, I understand. Yes, I understand. Serving the Lord. Serving the Lord. Yes, I know. Yes, I do not. No. Yes, I am. No. Yes, I am. No. No. प्रेया क्या अंसर है सब को बताएए इसका सही आंसर है सर्विंग द लॉर्ड क्योंकि सिर्फ मनुष्य जीवन ही एक ऐसा अफसर होता है जिसमें हम भग्वान की सेवा कर सकते हैं और वापस लेकुंठ दाम जा सकते हैं एक अवाई ओ आज जो अज अज बस्वास हार हो ओहत बेरे एक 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 एन दर बाज़ो अज्वाग आनसरो कर देते कि वो अल इफ ऑन अल यह सकता अँ अल अज़ा अब्द कर रहें कि अगर हम एन्जॉए कर एंगे और सोचते रहेंगे कि हम बाद अर्द में कर लेंगई कि अजया जब कर शिर्फ नाइस कि आपड़ ओ जाए जए प्रकवा चाहिए हो जाए झाल कर शाल करूंस कुछ नहीं है चाहिए हुआ जहा जब कि पादह जब कर ने में कितना आंद आथा है रिली इसे एक विश्वल एंजॉयमेंट होती है गाली नहीं आटाए हैं प्रशाद कान्य ने हृच किसे इतो घ्र गालले एक गास्तार के और टिया य। आटने में असली द्धन क्या है Health, health is wealth, family, family, holy name of Lord, Bhagavan का नाम की पैसा Hand raise करिये, कौन अंसर करेगा Okay, इसका इखरे हाँ, उच्छी है तर्षी तर्षी Okay, अगौली माताची, आप करोगा अंसर I am, yeah, third Holy Name of Lord Okay, वेशाली माताची कि बच्छे Third Holy Name of Lord Okay, you why don't you think, are you reasons? कि लुपने हम लोगे पड़ते ही हाँ, health is wealth I am asking him from his children वेशाली माताची कि बच्छे, वेच्छे पारवने क्यू लगाँ है अंसर तर दुच्ट पूचार पूच्छ अच्छाग करो अच्छा माताजी आप अच्छार ने बताया तब तका अच्छार ने अच्छा आपका रीजन तो बताओ क्युकि हमें चैंटिंग करने से प्रशननता मिलती है तो इसमें वेल्थ तो कुछ है नहीं प्रशननता है तो इसमें वेल्थ तो कुछ है नहीं प्रशननता है तो इसमें वेल्थ तो कुछ है प्रशननता है तो इसमें प्रशननता है तो इसमें प्रशननता है तो इसमें प्र आप अची आपने अचाव, मने यही पढ़ाधा है, को एप एक स्कूल आप भी तो ले एज अज कल, इलुल की डेफिनेशन बदल गई अज कल, इसक्री आज कल जमाना यह है कि जो बोलो वो करो मत, अचाहिए अज कल, आपका आपका अज कल, आपका अंसर क्या है? पॉली नेम अफ लॉड पुरीट पुरीट प्रभुजी अपुरीट बाधि यह यह उट जरूरी है कि अच्छी हेल्थ होगी अच्छा शरीर होगा आंगे अपने यह साथ यह तो कि और ने सकते हैं और इसे नीचिवर का नाम लेना तो बहुत जरूरी है आपने मानसीक स्वास्त और सालिक स्वास्त को भी स्वास्तक्ना बहुत जरूरी है बहुत जरूरी है तो फुरस एंजिसर ने ब्रभुजी है थे जो माता जी के अपटरी ना के जिए और आंसर कै एए रटी वहां जया है हुआ टू थी पूर मेंसे बताए माताँ जी हुली नेम अभदी लॉड थे रियल वेल्स है हमारे जीवन की सब्सक्राइब अश्यान कर दो ऊती तो असली धन होली में ए लेकिन मैं सोचता हूं की सवस्त रहना भी जरूरी है कई कुई होली निर्म को लेने के लिए हम अगज सवस्त होंगे शरीर अच्छा होगा तो हम अच्छी तरीके से भगवान का जफ कर सकते हैं उनकी सेवा कर सकत सकते हैं उनका प्रशाद बना सकते हैं किर्तन कर सकते हैं तो दोनों ही जरुरी है लेकिन ज्यादा ज़ारी हो लुट है जो हरे कि आपके सुकुमारी लेलिटा हरेकिष्णामाधाची है प्रेल्फ पराना दूँ है। अजल एल्जी नहीं आपकी। भच्छों ने पूछा है, जिसे श्रेयन ने पूछा कि माताजी ने पूछा कि मारी जिए वेल्स क्या है, हमारा अश्ली धन क्या है, तो बात की सब धन जो है, परिवार, ये शरीर और ये सब पैसा जो है, वो जादा दिन सिकता नहीं है, इस शरीर के साथ ये ही रह जाता है, लेकिन जो धन हमारे संग हमेशा रहे, जिसने हमारी आत्मा के साथ रहे, वो भगवान का नाम ही है, ये पुछ ले में जो है, जो बात्या सिर्णार फुंग्गवान कर्णा सिर्णार की सुछ सब खुछतेश्टेशन थे सब लोगवान के सब ल्यारा है, जो हमारे साहत है गारी, प्राइस है गव bạn, का मैं जो हम i जो हम लिए घ्रीं, काशी का सबstat अभ जे समेवाम दोंग घु Maatah ji unmute Unmute करो, Unmute मैं कहें हूं, Mata ji, जब तक आपकी लर्निंग साथ मैं, तब तक मैं झाली नेम ऐफ दिल्ड के साथ ही जाओंगी वाव Maatah ji मैं थे और ने में भारे किन रखने पर भी आपके बहुंद नहीं हो रहे हो तो आपको की बटिको सलाम रहली थैंक यू कि आप लोग्डे डिस्ट्राक्ट होने पर भी डिस्ट्राक्ट नहीं हो इसका सही अंसर होली नेम फ लोड है क्योंकि अवेखा जैए तो जो है फैमिल और मुनिया है वो फिर्फतेम नेम करें भी नें तब तक ही आरा सातः है लेकिन जो हरी नाम्दन है वो हमारी आत्मा के साथ सदयाव रहता है okay very nice explanation हमारी लीडर्स तयार हो है very nice I'm happy to see okay next question what is the benefit of chanting Harinaam Harinaam लेने से क्या फायदा होता है living a long and healthy life एक अच्छा और स्वस्ते जीवन बिताना being popular बहुत ही जादा पॉपुलर होना becoming wealthy बहुत अमीर होना की भग्वान के धाम वापस जाना moving back to Godhead very nice question Shreya तो हम अच्छा से स्टार्ट करते हैं fourth option okay okay moving back to Godhead okay एक option तो ही आगया ये सालोग प्रभुजी आपका क्या अंसर है fourth okay Tanishkut Karsh fourth moving back to Godhead okay yes Mataji second become popular yeah Mataji अपता हमाये बीचे हैं पॉपुलर आपको अर कितना पॉपुलर वना है fertilityल्फा पॉपलर वह के अरको से पॉपुलर ने पॉपुलर वह हो है क्ञाधी कितना ने पॉपुलर पॉपलर वह है तो तो च्पूदे कितना है स्थї पॉपुलर वह हैं आपको बाद है अब हम फिर इस अब से आंसर लें के बाद रीजन भी पूछेंगे अइसे नहीं कैसी छोड़ के चले जाना है अब बताये सब एक रीजन अच्छा बाद लाइन आंसर करें कि आपको ऐसा क्यों लगता है तो वेशाली महताचु के बच्चे आपको अंसर देंगे क्योंकि हम भगवान के अंच है और हमें भगवान के पास रहना जेंगे हरीवो बड़े बड़े भारी भारी बुर्ले लगए बड़े लगए अच्छा लगए श्रया आप अंसर बताएं रवील कीज़ क्योंकि जैसा कि मने देखा कि हरी नाम से हम भगवान के अपने घर यानी भगवान के दाव हापस जा सकते हैं हरी नाम किस जगह का धन है है वेन सवर्ग का ब्रहमलोग ब्रहमलोग का हिमाल्या हिमाल्या का लगवान कि गोलोग okey oke किस किस के हांज रहे है okey तानेश के लुप कर श्या गोलोग क्यों मुझे तू लगा था हिमाल्या कि जब बद्दुली लगी थी तो आब मुझे हरी नाम मिला था कि अच्छा आणा एड़ दो हैंवेशे था हैंवेशे था था हैंवेशे था हमाल्या गोलुक अगया था था गोलुक आगया था था तैनिश कुछकष आप बताएं अबरमूलोग बोलेंगे गोलोग गोलोग क्योव अज़ इतिल दिम्यूट क्योव बताओ क्योव क्योव अज़ नहीं है कोई नहीं बाद में अभी श्रया बताइगी इसका रियल आंसर के मुझा रीजन बताइगी और ज़िए तरही इस मातव ज़िए गोलोक ॥ो अज़ इस इसधर गोलोगी ενतेशव जाेगी व लगी जाहेगी सुकुमारी मातळी मातव जय और वारी इसके लालावट कोई वर है नहीं रईमून च्शे बढ़ रहे थे या बढ़े अदिसे बढ़ रहे है उश्टे चोश्रेय आपा ए कैर लुहां tuh oh जैसे मैंने लुफ को बताया था भूछोग के क्रेम जार्मादन हरी नम तो जो पितल वहा है एन भगवान जया बहा है और भगवान डेते है मेषानए लुग्कष है टो भजोग जार्वानन तंश्टमी इने मार भगवान teόẤ हम बती हम जन्वित्यों के जर्वयादी के चक्र को पाल कार सकते हैं हरी नाम लेकर गूरु की शहरन में आकर शाष्त्र के नियम का पालन करके की शुद्भवत्यों का का संख करके इनमें सभी है वो हो बड़ ठाइड कोशन की आथा इसमै यह आयोष वेशाली नायख मातजी बच्छे वाल अटोब्व क्योँ एठ रीजन हो बनों नाया रीजन हो नहीं हो बनों रीजन हो विए भी जिए आरि चीजे आमें बगवान से कनेक्ट बर्थिए यह वरी नाइव अच्छा और्के तनिश्गूथ कर्श all of the above all of the above very nice yes samarj five all of the above yes maathar ji yes five all of the above all of the above yes all of the above yes sir answer reveal karee ka iska sahih answer sab jaisa ki sab loobo nae boli diya all of the above haribu bhagwan ka naam se bhagwan naamead jaan naam mehna aap ko ba denya ki dhahi pirabhi or guru guru ke bas ki ham harinaam le sakte aasa hoeta hai aur abhaagwan ki bhaktou ka sang karna chaghi or deo shattru me anyang palerani hobi karna chaghi say sfe harinaam de teka man meh hama ra amara kuch aul chal rao तो इसे हम नहीं नहीं यह जा पाएंगे जनरुतिय के चारा से नहीं नहीं लिकल काएंगे देन नहीं नहीं पर्फोरते हैं माताज़ जी थीर जार से चपहर बनाएंगे लिए जिवर बना दियाफ गिर वहाँ आऄ पयाँ ल dependeengम通ितर मेरें हम अध्यात्मिक जीवर में तीजी से विकास कैसे कर सकते हैं चैंट विट फेट एंड डिवोशन जब विश्वास और भक्ति के साथ करना पैसा इकठा करना योग करना और इनमे से सब ही यह ढूआ जो जब पेट करना यह पर एंड विजर जरूरी है यह भी अपर लुप कर लगव आपको क्यों लग रहे है क्यों कि अब कुछ जरूरी है इसे जड़ो ज़ुररी है, कलेक्टफन भी ज़ुरूरी है। जैने रहता हुआ है। पहाले माताजी की भचे है? तार दिशार है, लिए एपिछी देवोश्य है। और किसी का हंडरेस तो हो नही रहा है Maataji यस फर्स, चांग विद सेथ और देवोशन ओहहु, वेरी नाइस तो श्रयाभ रुम इसका रियल अंसर रटाएगी एंसर रेल इसका रियल सही आंसर है चांट विट फेट और डिवोशन अगर हम विश्वास और भग्ति के साथ हुआन के नाम लेंगे तो हमारे अध्यात्मिक जीवन में बहुत जादा विकास होगा वह तेजी से विकास होगा अच्छा अब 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 उतकर्ष और तनिश्ट ने जैसे अल अब वोला तो य क्योंकि देख जाए तो पैसा पैसा कलेक्ट करने से हम और माया में ग्रस्चिती होते जाएंगे और प्रैक्टिसिं माइस्टी योगा मतब जो फिजिकल योगा होगा जैसे जो रामदेव बाबा यह सब बताते हैं यह सब तो फिजिकल फिट रखने के लिए हमें पूरे व विलाग।